स्वागत है आपका न्यूज स्पेशल का ये वक्त है और मैं हूं आपके साथ राहुल सिन्हा। अयोध्या के भव्य राम मंदिर में विराजमान होने के लिए रामलला की तीन मूर्तियां लगभग बनकर तैयार हैं। इन तीनों में से किसी एक को ही विग्रह रूप यानी मूर्ति को श्री राम मंदिर के गर्भगृह में स्थान मिलेगा। खास बात यह है कि इन तीनों ही मूर्तियों को अलग अलग मूर्तिकारों ने आकार दिया है, लेकिन वो दिव्यतम मूर्ति कौन सी होगी ये अभी भी रहस्य के परतों में है। लेकिन माना जा रहा है कि अगले 10 दिनों के अंदर उस नूतन विग्रह का चयन कर लिया जाएगा जो श्री राम मंदिर में भक्तों को आह्लादित करेगी।
नवकंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम, कंदर्प अगणित अमित छवि नवनील नीरद सुंदरम, पटपीत मानहु तड़ित रुचि शुचि नोमि जनक सुतावरम। श्री राम दशरथ नंदन श्री राम, कृपालु दयानिधि, जिनके नयन खिले हुए कमल की तरह हैं, जिनके हाथ पैर और मुख की आभा भी लाल कमल के समान है, जिनका तन जलपूर्ण बादल की तरह सुंदर है और जिस पर विद्युत के समान चमक है। हमारे शास्त्रों में, धर्म ग्रंथों में श्री राम के कोमल बाल स्वरूप की कुछ ऐसी ही कल्पना की गई है और माना जा रहा है इसी कल्पना से ओतप्रोत होकर अयोध्या में श्री राम के बाल रूप की तीन मूर्तियां तैयार की गई हैं। इन तीनों मूर्तियों को देश के तीन सर्वश्रेष्ठ मूर्तिकारों ने अलग अलग तौर पर तैयार किया है। ये तीनों ही मूर्तियां बनकर तैयार हैं। तीनों के बारे में कहा जा रहा है कि सब एक से बढ़कर एक हैं। कहा जा रहा है कि तीनों ही मूर्तिकारों को 51-51 इंच के श्री राम के बाल रूप के विग्रह को गढ़ने के लिए कहा गया था। सूत्रों के मुताबिक तीनों ही मूर्तिकारों ने अपनी मूर्तियों की जानकारी कमेटी को पहले ही दे दी है, जिसके लिए कुछ नियम पहले से बनाए गए थे। उनके मुताबिक रामलला की मूर्ति 51 इंच ऊंची होनी चाहिए, वो खड़ी मुद्रा में होनी चाहिए, मूर्ति में बालपन की झलक होनी चाहिए, विचारों में गहराई होनी चाहिए, मुदित मुस्कान होनी चाहिए, चेहरे पर तेज होना चाहिए और आंखों में चमक और उत्साह भी होना चाहिए। यानी ऐसी विशिष्ट खूबियों के साथ तीनों मूर्तिकारों ने श्री राम के बाल रूप की प्रतिमा को अपने हाथों से आकार दे दिया है। रामलला की तीनों प्रतिमाएं पिछले 9 महीने से यानी मार्च 2023 से देश के तीन मूर्तिकारों के हाथों से गढ़ी जा रही थी।
श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट की चयन समिति ने रामलला की मूर्तियों को लेकर अपना गुप्त मत भी ट्रस्ट के अध्यक्ष को पिछले हफ्ते सौंप दिया है और माना जा रहा है कि अब अगले 10 दिनों के भीतर ये तय हो जाएगा कि किस मूर्तिकार के हाथों का चमत्कार रामलला यानी प्रभु श्री राम के भव्य राम मंदिर के गर्भगृह में विराजमान होगा। लेकिन आपके मन में ये भी सवाल जरूर होगा कि अगर रामलला की 3 मूर्तियों में से सिर्फ एक ही गर्भगृह में विराजमान होगी तो फिर बाकी की 2 मूर्तियों का क्या होगा, उनकी प्राण प्रतिष्ठा कहां होगी? तो ट्रस्ट के जानकारों के मुताबिक शेष 2 मूर्तियों को गर्भगृह से अलग दूसरे मंडपों में स्थान दिया जाएगा, वहीं उनका पूजन होगा। जानकारी ये भी है कि गर्भगृह में सिर्फ प्रभु श्री राम की बाल मूर्ति ही होगी, उनके साथ माता सीता की मूर्ति स्थापित नहीं होगी। उन्हें भी मंदिर के दूसरे विशेष स्थान पर पूजा जाएगा। अब हम आपको बताते हैं कि ये 3 महान मूर्तिकार कौन हैं जिन्होंने रामलला की भव्य मूर्तियां तैयार की हैं। मैसूर के मूर्तिकार अरुण योगीराज उस परिवार से आते हैं जहां 5 पीढ़ियों से मूर्ति का निर्माण हो रहा है। खास बात यह भी है कि अरुण योगीराज केदारनाथ में आदि शंकराचार्य और इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति का निर्माण कर चुके हैं और दोनों ही मूर्तियों का अनावरण प्रधानमंत्री मोदी ने स्वयं किया था।
रामलला की पहली मूर्ति कर्नाटक के मैसूर के रहने वाले अरुण योगीराज ने बनाई है। अरुण योगीराज कर्नाटक में रहते हैं। कृष्णशिला के पत्थरों से उन्होंने रामलला की मूर्ति को तैयार किया है। क्योंकि अरुण योगीराज उन प्रमुख मूर्तिकारों में से एक हैं जिन्होंने दिल्ली के इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा बनाई, जिन्होंने केदारनाथ में आदि गुरु शंकराचार्य की प्रतिमा बनाई और ये काफी जाने माने मूर्तिकार हैं।
बेंगलुरु के मूर्तिकार जीएल भट्ट ने भी 50 से ज्यादा अवार्ड हासिल किए हैं। जीएल भट्ट ने कृष्णशिला से रामलला की मूर्ति तैयार की है।
रामलला की मूर्ति बनी है और रामलला का बाल स्वरूप में इनको काम करना था कि रामलला की मूर्ति में उनका बाल स्वरूप दिखाई दे, उनके बचपन की छवि दिखाई दे और एक कोमल बालक के तौर पर रामलला की मूर्ति बने। तो जीएल भट्ट ने कुछ उसी तरह की मूर्ति बनाकर तैयार की है।
वहीं तीसरे मूर्तिकार राजस्थान के सत्यनारायण पांडे हैं, जिन्होंने रामलला की भव्य प्रतिमा तैयार की है।
इस तरह से एक खड़ी मूर्ति होगी, रामलला इसमें खड़े होते हुए दिखाई देंगे और 5 साल की जो आयु है रामलला की, उसके इर्द गिर्द ही मूर्ति बननी है ताकि रामलला का बाल स्वरूप दिख सके और उनकी कोमलता निहार सके जो श्रद्धालु राम जन्मभूमि में जाए। तो सत्यनारायण पांडे इस तरह की मूर्ति बना रहे हैं।
यानी पूरी दुनिया में ये सबसे भव्य राम मूर्ति है। अयोध्या धाम आने वाले राम भक्त दर्शन मात्र से ही त्रेता युगीन अनुभव कर सकेंगे।
राम भक्तों के मन में ये भी सवाल उठ रहे हैं कि आखिर उत्सव मूर्ति यानी मौजूदा मूर्ति को स्थान कहां मिलेगा, और इसको लेकर सोशल मीडिया पर जो सवालों का दौर चल रहा है उसके क्या मायने हैं। आखिर जिन रामलला को बीते कई दशकों से पूजते चले आ रहे हैं, जिनकी आस्था पूजन राम मंदिर को इस मुकाम तक लेकर आई है, तो उसका जवाब भी श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट ने दिया है।
वहां पर एक तो खड़ी मूर्ति होगी जो अचल होगी, जिसकी आपने चर्चा भी सुन ली है, करीब 4 से 5 वर्ष के होंगे। और ठीक उसके सामने जो वर्तमान मंदिर है उसके जो रामलला है उसी सिंहासन पे वो होंगे।
1992 से अब तक के रामलला के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास भी अत्यंत मुदित हैं, प्रफुल्लित हैं, आनंदित हैं। उन्होंने रामलला को टेंट में दशकों तक देखा है और अब भव्य राम मंदिर तक की यात्रा के प्रत्यक्षदर्शी होंगे। प्रधानमंत्री मोदी को मुख्य यजमान के तौर पर आचार्य सत्येंद्र दास ही अनुष्ठान कराएंगे। वो स्वयं भी पीएम मोदी को प्राण प्रतिष्ठा की सारी विधि पहले ही बता चुके हैं और उसी विधि विधान के अनुसार 22 जनवरी को रामलला के नूतन विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी।
वो वस्त्र धारण करेंगे और विशेषकर जो पैंट और ये नहीं होता है, जैसे पायजामा पैंट, उसमें धोती पहनना पड़ता है और धोती के साथ साथ उनके अंग वस्त्र जो होते हैं वो भी शुद्ध होना चाहिए। और यही एक प्रतिबंध है, बाकी और सब कुछ वैसे होगा जैसे कि आम जनता करती है।
श्री राम के हाथ में जो धनुष यानी कोदंड होगा वो सोने का बना होगा, जिसे चेन्नई की एक कंपनी बना रही है। पटना के प्रसिद्ध महावीर मंदिर ट्रस्ट की ओर से राम जी के धनुष कोदंड का स्वर्ण स्वरूप रामलला को समर्पित किया जाएगा। जाहिर है वही कोदंड भगवान के गर्भगृह में उनके हाथों में सुशोभित होगा। अब हम आपको उस दिव्यता के बारे में भी बताते हैं जिसके बारे में अब तक आप सिर्फ सोशल मीडिया में सुनते आए हैं। आपको हम जो तस्वीर दिखा रहे हैं वो एक अनुमान है। हमने कल्पना के आधार पर एक प्रयास किया है। कुछ इसी तरह का रामलला का दिव्य स्वरूप तैयार हो सकता है। श्री राम मंदिर निर्माण कमेटी के चेयरमैन नृपेंद्र मिश्रा के मुताबिक अगले 20 वर्षों तक सूर्य नारायण की किरण रामलला के मस्तक तक सीधे पहुंचती रहेगी।
सोने का दरवाजा फाटक, सिंहासन सोने का जिस पर भगवान विराजमान होंगे। और एक बात तो बहुत बड़ी हम करने जा रहे हैं, वो टेक्नोलॉजी है।
हम जो शिखर है उससे सूर्य की किरण आएगी केवल रामनवमी के दिन, और ठीक 12 बजे वो इस प्रकार से रिफ्लेक्ट होगी कि वह भगवान के माथे पर पड़े।
मस्तक पर
हाँ, तो यह भी अपने में एक टेक्नोलॉजी का स्वरूप होगा, कुछ क्षणों के लिए होगा। और ऐसा प्लान किया है हमारे एक पुणे की एस्ट्रोनॉमी इंस्टीट्यूट है और सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट कि अगले 20 वर्ष सूर्य का जो भी मूवमेंट होगा उसके अनुसार वो सही ढंग से माथे पड़े।
रामनवमी के दिन आता
मूर्तियां तैयार हैं तो वो स्वर्ण सिंहासन भी तैयार है जिस पर रामलला विराजमान हैं। वो वस्त्र भी तैयार किए जा रहे हैं जो रामलला पहनेंगे। बस प्रतीक्षा है 22 जनवरी को उस पल की जब रामलला के नूतन विग्रह रूप की प्राण प्रतिष्ठा होगी और अयोध्या हर्ष में मुदित हो उठेगी। अयोध्या से विशाल पांडे के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।
अयोध्या पर अब सारी दुनिया की निगाहें टिकी है। देश ही नहीं विदेश से भी श्रद्धालु राम मंदिर में दर्शन के लिए आतुर हैं। श्री राम को मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता है और देश का एक बड़ा जनमानस श्री राम को ही जीवन का सबसे बड़ा आदर्श मानता है। विश्व हिंदू परिषद को भी ये बात बखूबी पता है। ऐसे में 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम से पहले वो समूचे भारत में उन विशिष्ट क्षणों का साक्षी बनाने का अभियान चला रहा है। यह अभियान आज से शुरू हो गया है और इसे नाम दिया गया है क्या, वो आप रिपोर्ट में देखिए।
अयोध्या अपने प्रभु श्री राम की तैयारियों में जुटी है तो भक्त भी पीछे नहीं है। भक्तों का उत्साह भी अपने आराध्य की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर अनंत अंबर तल की ऊंचाइयों पर है। श्री राम भारतीय जनमानस के रोम रोम में बसे हैं। ऐसे में श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा से समूचे देश को जोड़ने के लिए आज से अक्षत निमंत्रण महाअभियान की शुरुआत की गई है। अब से लेकर एक पखवाड़े तक वीएचपी समूचे देश में घर घर जाकर 22 जनवरी के लिए विशेष निमंत्रण देगी। इस अभियान के तहत पूजित अक्षत वितरण कार्यक्रम की शुरुआत की गई है, जिसे 5 लाख घरों में अक्षत देकर पहुंचाया जाएगा। घर घर जाकर निमंत्रण दिया जा रहा है। वीएचपी के जरिए पूजित अक्षत की थैली के साथ ये निमंत्रण पत्र सौंपा जा रहा है। इसके साथ अपील की जा रही है कि 22 जनवरी को अपने आसपास के मंदिरों में पूजन करें और 15 जनवरी तक ये अक्षत वितरण कार्यक्रम चलता रहेगा।
15 जनवरी मकर संक्रांति तक जाएंगे।
भगवान के नए मंदिर का फोटो, मंदिर का विवरण और अयोध्या से रामलला के सम्मुख पूजित किए हुए अक्षत के 4 दाने समाज के व्यक्तियों को, परिवारों को देकर निवेदन करेंगे कि अपने पड़ोस के मंदिर में एकत्र आओ और वैसा ही आनंदोत्सव मनाओ।
तो सुना आपने, जाहिर है प्रधानमंत्री मोदी ने 30 जनवरी को अपने अयोध्या दौरे के दौरान राम भक्तों से एक गुजारिश की थी कि आप सभी लोग अभी अयोध्या ना आए, क्योंकि इससे आपको भी परेशानी होगी और अंदर पहले से मौजूद लोग भी परेशान होंगे और इस परेशानी से प्रभु श्री राम खुश नहीं होंगे।
मेरा हाथ जोड़ करके प्रणाम के साथ प्रार्थना है, मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार विधि पूर्वक कार्यक्रम हो जाने के बाद 23 तारीख के बाद अपनी सुविधा के अनुसार वो अयोध्या आए। अयोध्या आने का मन 22 तारीख को न बनाए।
ऐसे में देश की जनता को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का भागीदार बनाने के लिए अक्षत वितरण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसके तहत श्री राम मंदिर से पूजित किए गए अक्षतों को लोगों के घरों में संदेश के साथ भेजा जा रहा है। इसके अनुसार अयोध्या राम मंदिर में पूजित अक्षत के साथ घर घर जाकर लोगों को यह संदेश दिया जा रहा है कि प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के दिन अपने नजदीकी मंदिर में सुबह 11 से 2 बजे के बीच प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में शामिल हों। उस समय प्रधानमंत्री मोदी अयोध्या में रामलला का पूजन कर रहे होंगे। वहीं से यानी अपने घर के आसपास से इस कार्यक्रम के साक्षी बने, जिसका सीधा प्रसारण अयोध्या से किया जाएगा।
आज से देश भर में राम भक्त घर घर जाके, हर दुकान में जाके, हर परिवार में जाके श्री राम जन्मभूमि में निर्मित भव्य मंदिर का दर्शन के लिए निमंत्रण आज से शुरू किया जा रहा है।
आज तमाम जगहों पर अक्षत वितरण कार्यक्रम की शुरुआत हो चुकी है। लक्ष्य है कि देश के 10 करोड़ परिवारों तक भगवान श्री राम के पूजन का संदेश पहुंचाया जा सके। Bureau report, Zee Media.